लतादीदी प्रणाम मैं नरेंदर मोधी बोल रहा हूँ मैंने फोन इसलिए किया क्योंकि इस बार आपके जन्मदीन पर मैं हवाई जहाज में ट्रावेलिंग कर रहा हूँ तो मैंने सोचा जाने से पहले ही आपको जन्मदीन की बहुत बहुत शुब कामना है अगरिम बधाई दे दूँ आपका स्वास अच्छा रहे आपका आशिरवाद हम सभी पर बना रहे बस यही प्रार्थना और आपको प्रणाम करने के लिए मैंने अमेरिका जाने से पहले ही आपको फोन कर दिया मेरा आना होगा 28 लेट नाइट और 29 मॉर्निंग और तब आपका जन्मदीन हो गया होगा जन्मदीन तो क्या मनाएंगे और मस घर में सब लोग तो आपका आशिरवाद मिले तो अरे आपके आशिरवाद हम मागते है आप तहम से बड़े है उम्र से बड़ा तो बहुत कुछ लोग होते है पर आपने काम से जो बड़ा होता है उसका आशिरवाद मिलना बहुत बड़ी चीज़ की है दिदी आप उमर में भी बड़ी है और काम में भी बड़ी है और आपने तो ये जो सिद्धी पाई है ये साधना और तपस्या करके पाई है मैं तो सोचती हूँ कि ये मेरे माता पीता का अशिरवाद है और सुनने वालों का अशिरवाद है मैं कुछ नहीं हूँ यही आपकी नमरता जो है यह हम नई पीडी के सब के लिए एक बहुत बड़ी सिक्षा है बहुत बड़ा हमारे लिए इंस्पिरेशन है कि आपने जीवन में इतना सब कुछ करने के बाद भी आपके मात पिता के संस्कार और नमरता को हमेशा ही प्रात्विक्ता दी है मुझे तो खुशी है कि जब आप गर्व से कहती हो कि आपकी मा गुजराती थी और मैं जब भी आपके पास आया आपने मुझे हमेशा कुछ गुजराती खिलाया आप क्या है आपको खुद पता नहीं है मैं जानती हूँ कि आप क्या आने से भारत का चित्र बदल रहा है और वो वही मुझे बहुत खुशी होती है बहुत अच्छा लगता है बदिदी आपके आसिरवात बने रहे पुरे देश पर आपके आसिरवात बने रहे और हम जैसे लोग कुछ नुकुछ अच्छा करते रहे मुझे आपने हमेशा प्रेणा दी है आपकी चिठी भी मुझे मिलती रहती है और आपकी कुछ नुकुछ भेट सोगात भी मुझे मिल पति रहती है तो इस अपना पन शुक्षा अनन्च मुझे होता है। मैं आपको बहुत तकलीफ नहीं देना चारती हूं कि मैं देख रही हूं जानती हूं कि आप कितने बीजी होते हैं और आपको कितना काम होता है क्या क्या सोचना पड़ता है जब आप जाके अपनी माता जी को पाँ चुके आए देखा तो मैंने भी किसी को भेजा था उनके पास और उनका अशिरवाद लिया हाँ मेरी मा को याद था और वो मुझे बता रही थी और टेली फोन पर उनके अशिरवाद दिया तो मुझे बहुत अच्छा लगा हमारी मा बहुत प्रसंद थी आपके प्यार के कारण और मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आप हमेशा मेरी चिंता करती हैं फिर एक बार मैं आपको जन्मदीन की बहुत बहुत सुबकामनाई देता हूँ इस बार मुंबई आया तो मन करता था कि रूबरू आ जाओं लेक दरूश दरूश यह तो मेरा सवागी होगा प्रणाम दिदी बहुत शुक्रामना है आपको बहुत बहुत प्रणाम अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के ब